तो बाई इनके अंदर जो सोया बीन की स्टफिंग है, वो काफी मतलब ठूट ठूस के वरी गई है, काफी अच्छे लग रहा है खाने में, बाई आगी जो चट्नी है वो काफी जटा स्पाइसी है, काफी अच्छी लग रही है खाने में, दर आचोका है अपना पीजा, और ज चीज तो ऐसा लग रहा है काफी बढ़सात है चीज कीदों से खाते हो और आपको बताते हैं कैसा टेस्ट है रेक सो तीस रुपे के अंदर तो गाइस स्वागत है एक और तड़कते वड़कते विलोग में आपका तो भाई आज है मोसम काफी प्यारा और हमें भी इस समय अपनी च्छत पर और काफी अच्छा मोसम भी हो रहा हमना सोचा कुछ रेंडमली द्यालबाग जागे फूड ट्राय किया जाए रिजबान तेर चाहिए उसको खाएंगे भी और तेरा गया जैना आजश भूए मजाने वाला हुआ है और बाई मौसम भी काफी प्यारा हो रहा है और याल बग को भी एक्षिलोर ग्राएंगे आपको दिखाएंगे और क्या बड़े लगता है आप और क्या ट्राय करने वाले हैं रैंडमल यह है अपना टेक्निकल यह द्यालबाग बै काफी मशूर है और इसमें मैंस कहिलने याथे हैं लोबाग काफी बढ़ा है पीसे दो पर पानी बर गया है इसमें यह बहुत पीछे कार भी बहुत सारी थी काफी यादा लोग आये हुए है तो चलते हैं बाई काफी बीड हो रही है दर तो जिस काम से आहे हैं घड से हम उधर चलते हैं अब कुछ खाने की हम आ चुके हैं अपनी लोकेशन पर सारी चौपाटिया लगती है रिजबान भाई वो कड़े हुए है तो कुछ खाते हैं हम देखते हैं हम आ चुके हैं पीजा वाले भीया पर पीजा किंग तो यह पुरा म जिस के उपर आ चुका है अनियन और कैपसिकम और चीज आ रहा है इसके उपर भर भर कर जो कि गिसकर डाला जाता है तो काफी कॉइंटिटी में इसके उपर चीज आ गया भाई इसके नंदर टंके उनदर के अंदर पिट शेकाई ऐखे एक पहले से जो रखाता हूं सिंक के आ चुका है ропः नींहें सखने के बाद चल चल कोई बात नहीं खा लेते हैं 130 रुपे के अंदर ठीक है बाई ये है कुछ ऐसा पीजा इसका बेस बहुत ही जादा क्रंची है और चीज भी खिस नहीं रहा मलब थोड़ा लोकौलिटी का चीज है ठीक है बस ठीक है टाइम पास है ठीक है 130 रुपे के अंदर मनुरंजन हो जाएगा आपका यहां पर लगी हुई है स्टीम मॉमुस काटेल तो यह नहीं लगी है अभी द्यालबाग में पिसली बार ब्लॉप बनाने आए थे हम तो तब नहीं थी तो इसके मॉमुस ट्राइब करते हैं देशी वैज स्टीम लेते हैं हाफ अभी देखते हैं कैसा टेस्ट है और देखते हैं आपको दिखाते हैं काफी बड़िया सेटप बना रखा है देखे सकते हो लकडी वगरा यूस कर रखा है इदर स्टीमर रखा हुआ है पूरा मॉमुस का वह भी काफी अलग है हटके तो आपने मॉमुज यह बीन हैं काफी अच्छे से दिया अलगी स्टाइल है थोड़ा हट के बीजा का तो आपको बताते हैं कैसे हैं इनके अंदर जो सोयवीन की स्टफिंग है वह काफी मतलब ठूट ठूस के वरी गई है काफी अच्छे लग रहे हैं खाने में और दिखाते हैं कैसे थे मॉमुज मॉमुज तो बड़ बड़ आता है वह था बड़ तोड़ी कथी स्पाइसी क्या मॉमुज का मदलब ही श्पाइसी है यार तू चटनी श्पाइसी लोगवाओं ने बनाना कम कर दी है मतलब है बढ़ा तो ने ट्रेंड लेके आया है नए तरीके से काफी शांदार चटनी भ मॉमुज और पीजा टेस्ट करने के बाद तो भाई कापी मजा भी आया खाने में ना तुक्तेरा क्या करना है रिजबान कापी आधा मजा आया वाई अब तो वैसे निगले दे रेंडम ली और दो वंटे हो चुना है हम आरी हम लग से तो भाई ये था हमारा कुछ थोड़ होटा सा फूड़ का ब्लॉग तो इसे आपको अच्सा लागा हो तो लाइक करना शेयर करना कमेंट करना तो मिलते हैं लेस्ट लोग में अब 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 तो